नमस्कार, जय माता दी मित्रों, jyotish gyaan चैनल पर आप सबों का स्वागत है। जो भी नए भाई बहन चैनल पर पहली बार आए हों, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। मित्रों, अपनी हथेली पर जो लिखोगे 24 घंटे के अंदर तुम्हारी वह इच्छा सरलता से, आसानी से पूरी हो जाएगी। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने आई हूँ। ना स्किप करें, ना जल्दबाजी में इसे देखें। टेक्निक है, थोड़ा समझ लें, बस थोड़ा समझ लें और उसके बाद देखें क्या जादू होता है आपके साथ। आप अपनी कैसी भी कामना ईश्वर से पूरी करवा सकते हैं। ब्लू कलर की, नीली कलर की कलम से आप अपनी हथेली में, कहीं और आपको जाने की ज़रूरत नहीं, एक रुपए खर्च करने की ज़रूरत नहीं। हमारी ही हथेली में समस्त देवी देवताओं का वास होता है। प्रथम जब हम सोकर जागते हैं, अपनी हथेली के दर्शन करते हैं। कराग्रे बस्ते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तो गोविंदा, प्रभाते कर दर्शनम, यह मंत्र कहते हैं। अर्थात हमारे हाथ में ही तो सब कुछ है, फिर हमें बाहर जाने की क्या आवश्यकता है। क्या संतान सुख, क्या विवाह का योग, क्या प्रेम, क्या घर, क्या गाड़ी, क्या बंगला और क्या भौतिक सुख और क्या अपार करोड़ों धन। आपके मन में जिस चीज़ को प्राप्त करने की इच्छा है वह चीज़ आप प्राप्त कर पाएंगे बड़ी सरलता से, बड़ी आसानी से। आज इस वीडियो में यही बता रही हूँ, केवल अपनी हथेली पर आपको ये लिख लेना है और देखिए क्या जादू होता है, क्या चमत्कार होता है 24 घंटे के अंदर। वो स्वयं आपकी मुट्ठी में होगा। अद्भुत है, चमत्कारिक है ये दिव्य प्रयोग। मित्रों, मैं आपको बता दूं, ये कोई टोना totka या उपाय नहीं है। यह एक बहुत सकारात्मक चीज़ है। इससे आप संतान मांग सकते हैं, आप नौकरी ले सकते हैं, सरकारी नौकरी हो, प्राइवेट नौकरी हो, आप अपनी पसंद की सैलरी की जॉब ले सकते हैं। यदि आप किसी स्पेसिफिक पर्सन को प्यार करते हैं, किसी लड़की को या किसी लड़के को, और आप उसी से विवाह चाहते हैं, तो यह उपाय इतना असरदार है कि आपका विवाह उसी से होगा। समझने का फेर है, आप वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें, क्योंकि हथेली में बहुत सारे कोण होते हैं, बहुत सारे पर्वत होते हैं। आप जगह जरा सी भी बदलेंगे तो आपका पर्वत बदल जाएगा, भाग्य बदल जाएगा, फल बदल जाएगा। फिर आप कहेंगे दीदी मैंने किया था, असर नहीं हुआ। आप ध्यान से सुनेंगे मेरी बात कि हथेली के किस पर्वत पर लिखना है, क्या लिखना है और कैसे लिखना है कि हम अपनी इच्छा को 24 घंटे के अंदर पूरी कर लें, और यदि इच्छा दूर की हो, बड़ी हो, तो 24 घंटे के अंदर पूरी होने की राह पर वो चल पड़े। थोड़ा संयम रखें, धैर्य रखें और ध्यान से सुनें।
मित्रों, इस उपाय को करने में ना ही ज़्यादा समय बर्बाद होगा और ना ही एक रुपये का खर्च। ये उपाय सात्विकता से करनी है और परमात्मा का नाम लेकर करनी है। नाम जप में कितनी शक्ति है यह आप अब जानेंगे जब इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे। ध्यान से देखकर समझकर किया गया प्रयोग कई लोगों को सफलता दिलाया है। इस एक प्रयोग से मैं आपको बता दूं कि यह जांचा परखा और साक्षात किया हुआ प्रयोग है। कई लोगों ने इसका लाभ उठाया है और तुरंत उठाया है। तो जब कई लोगों को लाभ हुआ है तो आपको भी अवश्य होगा। ज़रूरत है विश्वास की, पूर्ण विश्वास के साथ कीजिए। प्रथम विश्वास परमात्मा पर, दूसरा विश्वास खुद पर और तीसरा विश्वास अपने गुरु पर। आप जिसे भी गुरु मानते हैं, यदि आप मुझे गुरु मानते हैं तो मुझ पर। पूर्ण विश्वास के साथ किया गया हर प्रयोग 100% सफल होता है। यदि आप किसी से प्रेम करते हैं, आपका प्रेम आपको वापस मिलेगा। यदि आपका प्यार रूठ कर चला गया है, आपका पति आपको छोड़कर चला गया है, या आप मन ही मन किसी से प्रेम करते हैं और उसको जानकारी ही नहीं है आपके प्यार की, तब भी इस प्रयोग के द्वारा आप सामने वाले के हृदय में अपने लिए प्रेम का दिया जला सकते हैं। दिव्य है ना ये प्रयोग। जब सबको लाभ मिला है तो आपको भी लाभ मिलेगा। पूरा वीडियो देखें, समझ लें और आसानी से बिना एक रुपए के खर्च के आप इस प्रयोग को करें। 24 घंटे के अंदर वह खुशी, वह सफलता सामने से आएगी, आपकी मुट्ठी में आएगी और आपकी कामना पूर्ण होगी। जो भी नए भाई बहन चैनल पर पहली बार आए हों, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। मित्रों, आपको एक ब्लू कलर की कलम लेनी है। दाहिने हाथ में कलम पकड़ लें। किसी भी माह के शुक्ल पक्ष के संडे के दिन से यह उपाय आप प्रारंभ करें। आपको दाहिने हाथ में कलम पकड़नी है और बाएं हाथ में इच्छा लिखनी है। कहाँ लिखनी है ध्यान से सुनिए। बाएं हाथ में जहाँ से उंगलियां शुरू होती है उसके ठीक नीचे पर्वत होते हैं। शुक्र पर्वत होते हैं, गुरु पर्वत होते हैं, सूर्य होते हैं, शनि होते हैं, जो उभरा हुआ भाग होता है, जहाँ के बाद रेखाएं शुरू होती हैं। आपको इसी उभरे हुए भाग पर इच्छा लिखनी है। इच्छा कैसे लिखनी है? यदि आपको नौकरी चाहिए तो केवल लिखना है नौकरी। यदि आपको प्यार चाहिए तो लिखना है प्यार, साथ में उस व्यक्ति का नाम जिसका प्यार चाहिए। यदि आपको विवाह करना है तो आपको सिर्फ विवाह या शादी लिखनी है और कुछ नहीं लिखना। इतना गाढ़ा करके कलम से लिखें, रात्रि के समय लिखें, बिल्कुल सोने से पहले। उसके बाद आपको पानी भी नहीं पीना, कोई काम नहीं करना। सारे काम करने के बाद आप कलम से अपने सारे पर्वतों पर, जो सूर्य पर्वत है, गुरु पर्वत है, सब पर चढ़ा दें। आप बड़ा बड़ा लिख दें गाढ़ा करके और केवल अपनी इच्छा लिखें। उसके बाद आंखें बंद करके अपनी इस इच्छा को सोचें और 3 बार अपने मुंह से इस इच्छा को बोलें। मुट्ठी बंद करके सो जाएं।
ये काम आपको 43 डेज यानी 43 दिनों तक लगातार करनी है और कोई ना देखे आपको, कोई ना टोके। एक बात और याद रखिए, अगली सुबह जब आप स्नान करते हैं तो यह चीज़ बिल्कुल मिटनी नहीं चाहिए। स्नान करने वक्त भी आप बहुत ध्यान दें, मुट्ठी को थोड़ा बंद कर लें ताकि फीकी हो जाए, धुल जाए, परंतु पूरी तरह से ना मिटे। अगली रात आपको कहीं और नहीं लिखना है, इसी पर फिर से गाढ़ा करना है कलम से, इसे ही दोहराना है, यानी अपनी इच्छा को हर दिन मजबूत करना है। 43 दिन एक ऐसा समय होता है कि बड़ी से बड़ी कामना भी ब्रह्मांड पूरी करता है। फिर हृदय से अपनी उस इच्छा को आप सोचें, 3 बार मुंह से अपनी वह इच्छा को बोलें और पुनः कलम से इसी इच्छा को इसी अक्षर पर दोहराएं। ऐसा आप 43 दिन तक करें। यदि बीच में ही इच्छा आपकी पूरी हो जाती है, 3 दिनों में, 7 दिनों में, 5 दिनों में, कभी-कभी आपकी ऊर्जा बहुत अधिक हो तो 24 घंटे में भी यह इच्छा पूरी हो जाती है। लेकिन आपको 43 दिन का यह चक्र पूरा कर ही लेना है ताकि जो चीज़ मिली है आपको वह परमानेंट हो जाए। मित्रों, मैं क्या कहूँ कि क्या अद्भुत तरीका है ये अपनी इच्छा को पूरा करने का। और परमात्मा का नाम लें। जब यह कार्य कर रहे हो तो भगवान शिव को या भगवान हनुमान जी को मन में स्मरण करें, उनका जप करें, उनकी शक्तियों को महसूस करें और पूर्ण विश्वास के साथ अपनी इच्छा लिखें। आपकी इच्छा 100% पूर्ण होगी, परंतु 43 दिन का यह चक्र ना टूटे तो ज़रूर करें। और क्या बदलाव आया आपके जीवन में, क्या अनुभव किया आपने, मेरे साथ भी मेरे कमेंट सेक्शन में उसे साझा करें। मित्रों, आज के लिए इतना ही। परमात्मा की कृपा बरसे आप पर, आपकी इच्छा पूरी हो।